Hello friends, once again welcome to my channel B and F and F benefit feature and function. जैसे कि आप सभी जानते हो कि हर बार मैं आपके लिए कोई ना कोई एक लेटेस्ट प्रोडक्ट का review, demo, benefit feature से रिलेटेड वीडियो लेके आता हूं और आपको एक यूनिक फीचर बताता हूं हर एक प्रोडक्ट का। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूं यहाँ, वो है LG कंपनी के टीवी को आप अपने मोबाइल से कैसे ऑपरेट करें और मोबाइल का जो कंटेंट है, मोबाइल में अपने जो फोटो, मूवी, म्यूजिक होता है वो कैसे आप एलईडी पे देख सकते हैं। एक तो मोबाइल के थ्रू शेयर करके और एक डायरेक्ट LG के होम डैशबोर्ड से मोबाइल को कनेक्ट करके वहां से उसका डाटा कैसे आप चला सकते हैं, ये चीज़ें मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। आई और इससे पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप मेरे जो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कर देना और मेरे चैनल को प्लीज़ अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर देना। आइए तो मैं आपको लेके चलता हूँ LG कंपनी की टीवी की तरफ और मैं आपको बताता हूँ कैसे आप प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन LG ThinQ download करके अपने जो है LG का Smart TV है उसको आप ऑपरेट कर सकते हैं। इसमें मैं कोई स्पेसिफिक मॉडल नहीं बोल रहा हूँ, जितने भी LG कंपनी के Smart TV है उनको आप अपने मोबाइल से ऑपरेट कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए एक चीज़ की ज़रूरत है, वो है सेम वाईफाई होना चाहिए या अदर मोबाइल से आप हॉटस्पॉट कर सकते हैं।
अगर आपके पास भी LG कंपनी का Smart TV है तो आप उसको अपने Android मोबाइल iPhone से ऑपरेट कर सकते हैं। कैसे? इसके लिए आपको प्ले स्टोर में जाना है या या iPhone है तो iPhone के स्टोर में जाना है और वहाँ पे टाइप करना है LG ThinQ। मेरे पास Android फ़ोन है तो Android से मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो मेरे पास ये एप्लीकेशन ऑलरेडी डाउनलोडेड है। ये देखिए LG ThinQ, आपने ये डाउनलोड कर लेनी है। डाउनलोड करने के बाद ये आपकी मेल आईडी से साइन इन मांगेगा, गूगल से साइन इन कर देना है। फिर ऐसे ये ओपन होगी, आपकी डेट ऑफ बर्थ भी मांगे वो आपने डाल देनी है। ये देखिए अब एट डिवाइसेज पे आपने जाना है। एट डिवाइसेज पे जब जाओगे तो इसके डिवाइसेज के नाम आएंगे। आपके पास टीवी है तो आपने टीवी पे जाना है। इस एप्लीकेशन से आप LG के सभी डिवाइसेज जो वाईफाई से ऑपरेट है उनको आप ऑपरेट कर सकते हैं। ये देखिए टीवी का मॉडल नंबर आ गया है। तो ये सामने वाला मैं टीवी इससे कनेक्ट कर रहा हूँ तो वो देखिए टीवी के ऊपर इसका पिन आ चुका है कनेक्टिविटी के लिए। तो ये इसका जो रिमोट है यानी कि LG ThinQ जो ऐप है, इससे आप इसको Complete ऑपरेट कर सकते हैं टीवी को। ये देखिए अब यहाँ पे आ गया है लिंक और स्किप, यानी कि आपकी मेल आईडी को स्किप करना है या लिंक करना है। लिंक करना चाहिए तो लिंक कर लेने, स्किप कर दें। इसके बाद में आपने क्या करना है कि इसमें एग्री कर दें और मूव टू होम पे चला जाना है। तो आपका ये जो मोबाइल है वो एलईडी से कनेक्ट हो गया है। इसके लिए एक चीज़ जो ज़रूरी है वो है सेम वाईफाई, यानी कि अगर आपके घर पे वाईफाई नहीं है तो दूसरे मोबाइल का हॉटस्पॉट कीजिए, सेम इंटरनेट से एलईडी को और अपने मोबाइल को कनेक्ट कीजिए और इसको ऑपरेट कीजिए। इसमें आपको सबसे बड़ा बेनिफिट मिल रहा है कि आप इसका इंटरनल कंटेंट भी डायरेक्टली वहाँ पे टीवी पे चला सकते हैं, फोटो, मूवी और म्यूजिक। ये देखिए अब इसमें मैं आपको बेस्ट ऑप्शन दिखा रहा हूँ। इस एप्लीकेशन के अंदर आप इस आइकन पे क्लिक करते हैं ये ऊपर जो सर्च के साथ आपको आइकन नजर आ रहा है, इस आइकन पे क्लिक करते हो तो आपके सामने यहाँ पे चार ऑप्शंस आती है। पहली ऑप्शन है जिसमें आप मोबाइल स्क्रीन मिररिंग कर सकते हैं डायरेक्टली सेव के थ्रू डायरेक्ट। फिर है प्ले टीवी साउंड, यानी कि टीवी का साउंड आप अपने मोबाइल में चलाना चाहे तो वो भी चल जाएगा, यानी कि टीवी का साउंड आपके मोबाइल में आ जाएगा। और तीसरा है मोबाइल कंटेंट ऑन टीवी, यानी कि मोबाइल के कंटेंट आपने टीवी पर चलाने तो वो भी चला सकते हैं। और चौथा है जो है मोबाइल का साउंड टीवी के एलईडी में ले आना तो वो भी आप ले आ सकते हो। तो ये इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है। तो ये देखिए ये पूरा रिमोट इसका काम कर रहा है मोबाइल से। तो इसके साथ आप तीन से चार मोबाइल अटैच कर सकते हो और सभी मोबाइल को आपने डाटा अगर मोबाइल से ऑपरेट चलाना है तो मोबाइल से चलाए, नहीं तो आप इसका होम डैशबोर्ड ओपन करोगे तो वहाँ पे मोबाइल कनेक्शन में या कनेक्टिविटी में ये देखिए कनेक्ट मोबाइल में आपको यहाँ पे जो कनेक्टेड मोबाइल होगा वो शो करेगा और उस मोबाइल को आप जब ओके करोगे तो एक परमिशन मांगेगा, वो परमिशन का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में आएगा और उसको आपने ओके कर देना है और इसको परमिशन दे दोगे तो आपका ये इंटरनल मेमोरी उठा लेगा, यानी कि फ़ोटो, मूवी और म्यूजिक, यानी कि आपके मोबाइल में जो वीडियो है, वीडियो, फोटो और म्यूजिक उठा लेगा, जो आप डायरेक्टली टीवी पे ऑपरेट कर सकते हो और अपने मोबाइल में जो भी आप काम करना चाहें वो भी आप बैकग्राउंड में कर सकते हैं। तो ये LG के हर एक Smart TV में आपको मिलेगा, सिर्फ कर्सर उसी टीवी में आएगा जो LG का मैजिक रिमोट वाला टीवी है, बाकी में आपको कर्सर नहीं आएगा, लेकिन आप ऑपरेट सेम अपने मोबाइल से।
फ्रेंड्स, अगर आपको आज का ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो जिसमें मैंने आपको LG कंपनी के टीवी को Android फ़ोन या iPhone से कैसे ऑपरेट करें चला के दिखाया है, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को आप लाइक कर देना, शेयर कर देना और मेरे चैनल को Subscribe कर देना। Okay, thank you very much.